हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक माई चैनल विनीता किचन में आपका स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूं मैंचूरियन पनीर मैंचूरियन जो एक नए तरीके से हैं अगर आपको यह डिस पसंद आया हो तो प्लीस मेरे चैनल को लाइक कर दिजेगा सस्क्राइब करिएगा कमेंट में बताईएगा कि यह डिस आपको कैसी लगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले हम लेंगे एक सिमला मिर्च चार पांच मिर्च हरी मिर्च एक प्याज और दो चार लहसुन की कली लेंगे अब इसे हम पनीर को लेंगे पनीर को आयस क्यूप के जैसा हम काट कर लेंगे अब हम कढ़ाई में तेल लेंगे सरसो तेल ही यूज करेंगे और इसे हम इस तरह से फ्राइए कर लेंगे हलका रेड जैसा ब्राउन जैसा फ्राइए करेंगे ज्यादा डिप ब्राउन नहीं करेंगे ताकि यह सौप्ट ही रहे कड़ा ना हो जाए पनीर इस तरह स प्राइब करने से हमारा पनेर और इसमें हम एक दो चमच और तेल डाल लेंगे अब इसमें जीरा का फोरण डाल लेंगे हम जब तक जीरा चटक जाए उसके बाद हम जितना जो हमने प्याज ले सुन की कलियां और सिमला मेर्शी सब सब काट के रखा था उसे डाल के हम लेंगे नेखिए इस तरह से ज्यादा लो फ्लेम पर ही फ्राइब करेंगे ज्यादा हाइफ लेंगे तो प्याज जल जाएगा अब इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लेंगे हल्दी डालेंगे हाफ हिट्री स्पून अब इसे हम चला लेंगे इस तरह से हम इसे ढख ढख कर इसे ढख कर हम सिजा लेंगे अब देखिए यह हलका हो गया है थोड़ा सा इसमें हम एक चमसी जितना गरम मसाला आड़ करेंगे इस तरह से गरम मसाला आड़ करने के बाद इसे हम चला लेंगे इस तरह से फिर से हम ढख कर इसे पका लेंगे इस तरह से चला चला कर इसे हम ढख ढख कर ही पकाएंगे ताकि यह प्याज थोड़ा सा नर्म हो जाए अब इसमें हम एक चमस सोया सोस डालेंगे एक चमज इतना टेमाइटो सोच डालेंगे अब इसे डाल कर हम इसे मिक्स कर लेंगे अब हम पनीर डालेंगे पनीर डालने के बाद सब को मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद हम एक चम्मसी जितना कॉर्ण फ्लार लेंगे उसे हम पानी में घोल कर ठंड़े पानी में घोल कर इसमें आड़ कर लेंगे अट करने के बाद आप अपना ग्रेवी जिस तरह से आप रखना चाहते हैं उस तरह से आप इसमें पानी डाल ले इस तरह से पानी डाल कर आप ढग कर पका ले आपको अगर थोड़ा ज्यादा ग्रेवी पसंद है तो ज्यादा पानी डाल सकते हैं कम अगर सुखा पसंद है त इसलिए मैंने इस तरह से बिनाया है तो आप एक बार जरूर इस रेसिपी को ट्राइब करिएगा और कमेंट में बताइएगा अब उपर से हम मलाई डालेंगे इस तरह से मलाई डालेंगे फ्रेस मलाई देखे किता खुब शुरत कलर आ गया है इसमें बहुत सुन्दर लग र Wissenschaft प्रसुक्त कोछा क नत्रीज प्रसुप ग क्याद आप टूझ winners गया है आप इसे आइसे भी खा सकते हो पूदी आ रूटी के साथ चावल के साथ को के साथ भी कह सकते हो तो देखें कितना खुब्षूरत लग रहा है इसके उपर हम थोड़ा सा अब यह इसे सर्व करिए यह तेखें खाने में बहुत टेश्टी लग रहा है यह डिस अगर आपको पसांद आया हो प्लेस मेरे चैनल को लाइक कर दिजिए सब्सक्राइब कर दि कर दो कर दो क्या है रहा है यहाह 요म रहा है यह जोड़ा है यह जोड़ा थे लड नद ए कर दो रहा है जाए जोड़ा भी वार दो ही दो प्ले इस आपको